Hello friends, this is Alpana Singh. तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम फिर से आप सभी लोगों के लिए CTET 2023 के लिए एनसीईआरटी बेस पर आधारित आपके लिए पर्यावरण अध्ययन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर के आए हैं। ओके फ्रेंड्स, तो हम लोग आज देखिए फटाफट से थर्टी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे अपने EVS के। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी हम आप लोगों को थोड़ा सा बता दे रहे हैं करंट न्यूज़ के बारे में, जो आपके, आप सभी लोगों के लिए कल देखिए सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है कि जो बीएड वाले हैं वो प्राइमरी से बाहर कर दिए जाएँगे और जो डीएलएड वाले हैं वहीं केवल टीचर प्राइमरी लेवल पर बनाए जाएँगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए अभी यहाँ पर आधिकारिक जो आपका ऑर्डर है वो नहीं मिला है अभी तक। ठीक है, ये केवल आपके आदेश दिए गए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जो भी हो आप सभी लोग के लिए, जो लोग बीएड किए हैं उनको, उन लोगों के लिए सिक्स टू एट में टीचर बनने का पूरा पूरा मौका मिलेगा। ठीक है, और जो डीएलएड वाले हैं उनके लिए एक से लेकर के पाँच, यानी कि फाइव, वो सॉरी, यानी कि प्राइमरी लेवल पर। ठीक है फ्रेंड्स, तो इससे आप लोग अब जो भी होगा देखा जाएगा। ठीक है, तो आप लोग इससे निराश नहीं होइए, अपने क्लास को कंटिन्यू करिए और अपना पढ़ाई करते रहिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं। अभी तक देखिए जो लोग हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब नहीं किए हैं वे लोग कर दीजिए। हमारा चैनल है at the rate learn with Alpana. Okay friends, तो चलिए हम लोग सबसे पहले अपना पहला क्वेश्चन की ओर चलते हैं और देखते हैं कि हमारा पहला क्वेश्चन क्या कहता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है कि बावड़ियों, ठीक है, बावड़ियों सीढ़ीदार कुओं के विषय में, ठीक है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, बावड़ियों यानी कि सीढ़ीदार कुओं के विषय में आपको विचार करना है, कुछ कथन दिए गए हैं। तो पहला कथन है यहाँ पर फ्रेंड्स कि ये वर्षा के पानी के भंडारण और संरक्षण की पारंपरिक प्रणालियाँ हैं, ठीक है। और दूसरा है इनका प्रयोग सामुदायिक साधनों के रूप में किया जाता है। और तीसरा ऑप्शन है, सॉरी पॉइंट है आपका कथन जो है वो है कि बावड़ियों में सीढ़ी जमीन के नीचे कई मंजिल तक जाती है, परंतु लोगों को घिरनियों द्वारा कुएँ से पानी खींचने की अनुमति थी। ठीक है, यहाँ पर आपको बताना है फ्रेंड्स सही कथन है। तो देखिए फ्रेंड्स, जो आपका पहला ऑप्शन है कि ये वर्षा पानी के भंडारण और संरक्षण का, सॉरी संरक्षण के लिए जो आपकी पारंपरिक प्रणालियाँ हैं वो हैं। ठीक है, तो ये आपका देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल सही है, जो आपका ए ऑप्शन है, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है। और बी देखिए फ्रेंड्स है कि इनका प्रयोग सामुदायिक संसाधनों के रूप में किया जाता है, तो ये भी आपका फ्रेंड्स बिल्कुल सही है। और सी ऑप्शन देखिए क्या दिया था कि बावड़ियों में सीढ़ी जमीन के नीचे कई मंजिल तक जाती है, परंतु लोगों को घिरनियों द्वारा कुएँ से पानी खींचने की अनुमति थी, तो ऐसा नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, आपका जो सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका कौन सा हो जाएगा, ए और बी, यानी कि आपका दूसरा option is the right. Okay friends, तो चलिए अब हम लोग अपना अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है।
हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि बिना बीजों के उगने वाले पौधे, ठीक है, बिना बीजों के उगने वाले पौधों के नाम बताना है। पहला है फ्रेंड्स आपका सेब, दूसरा ऑप्शन है पाइनस और तीसरा ऑप्शन है आपका फर्न और चौथा ऑप्शन है फ्रेंड्स की प्रून्स, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपको बताना है बिना बीज के उगने वाले पौधे। तो इसका देखिए फ्रेंड्स जो सबसे करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका फर्न हो जाएगा, ठीक है। ये बिना बीज के उगने वाले पौधे हैं, कौन? फर्न। और अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका यहाँ पर कि भारत में हमारी, ठीक है, भारत में हमारी करीब 22 संवैधानिक रूप से मान्यता प्राप्त भाषाएँ हैं। भारत के अनेक राज्यों में अपनी आधिकारिक भाषाएँ हैं। संथाली एवं कुडुक भाषा बोली जाती है डैश में, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बताना है कि संथाली और कुडुक भाषा कहाँ पर बोली जाती है, ठीक है। पहला है आपका झारखंड, दूसरा ऑप्शन है असम, तीसरा ऑप्शन है मणिपुर और चौथा ऑप्शन है फ्रेंड्स उड़ीसा। तो देखिए फ्रेंड जो आपके संथाली और कुडुक भाषा है, तो कुडुक भाषा देखिए कहाँ पर बोले जाते हैं, ये आपके झारखंड में बोले जाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा झूम खेती है, ठीक है। झूम खेती के बारे में आपको बताना है। पहला है जैविक खेती, दूसरा ऑप्शन है काटो और जलाओ खेती और तीसरा है फ्रेंड्स की रासायनिक पकड़ सॉरी पीकड़ पीड़कनाशियों की सीमित उपयोग, ठीक है, सीमित उपयोग। और चौथा है फ्रेंड्स की फसल चक्रण। तो देखिए फ्रेंड्स जो आपकी झूम खेती होती है उसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो वहाँ पर हो जाता है फ्रेंड्स की काटो और जलाओ खेती, ठीक है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो जैसे कि जो आपके फसल होने के बाद, ठीक है, जो उसके डंठल वगैरह बचे रहते हैं वो खेत में जलाए जाते हैं। जैसे कि देखिए हिंदी शब्द में हम लोग दहिया लगाना बोलते हैं, ठीक है, गाँव में बोले जाते हैं, ऐसा मैंने सुना है। तो इसी को बोलते हैं झूम खेती। और फिर और फिर इसमें देखिए फ्रेंड्स एक बार अनाज बोने के बाद उस ज़मीन को खाली छोड़ दिया जाता है, ठीक है। फिर कुछ समय तक वो खाली छोड़ने के बाद फिर उसमें खेती की जाती है। तो उसमें जो खेती होती है, फसल होते हैं, वो अच्छे प्रकार के, अच्छे किस्म के होते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, निम्नलिखित पहेली हल कीजिए, ठीक है। यहाँ पर आपको देखिए फ्रेंड्स पहेली को हल करना है। तो देखिए पहेली क्या है कि चोच है मेरी बड़ी निराली, ठीक है, चोच है मेरी बड़ी निराली, सुई हो जैसे सिलने वाली, पत्ते सिलकर घर बनाऊँ, कौन सी चिड़िया मैं कहलाऊं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर कौन सी चिड़िया की बात की गई है कि उसकी जो चोच होती है वो बड़ी निराली होती है, यानी कि सुई जैसी होती है, ठीक है, सिलने वाली, पत्ते को सिल करके वो अपना घर बनाती है, तो वो कौन सी चिड़िया है, ठीक है। तो चलिए ऑप्शन में देख लेते हैं फ्रेंड्स कौन कौन सा ऑप्शन है। पहला है कल चिड़ी, ठीक है, और दूसरा है आपका शक्कर खोरा, तीसरा ऑप्शन है दर्जिन चिड़िया, चौथा है फ्रेंड्स कि वीवर पक्षी या फिर बया। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आपका ऑप्शन हो जाएगा ये आपकी दर्जिन चिड़िया, ठीक है। इनकी देखिए जो चोच होती है दर्जिन चिड़िया के फ्रेंड्स वो सुई नुमा एकदम नुकीला होता है, ये पत्तों को सिल करके उसमें अपना घोंसला यानी कि घर बना करके रहती हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है कि जंतु परागण, ठीक है, जंतु परागण किसके द्वारा पौधों के परागण की विधि है? ओके, जंतु परागण के बारे में आपको बताना है फ्रेंड्स कि ये किसके द्वारा पौधे के परागण की विधि है। पहला है पक्षी, दूसरा ऑप्शन है चमगादड़, तीसरा ऑप्शन है फ्रेंड्स गिलहरी और चौथा ऑप्शन है फ्रेंड्स मधुमक्खियाँ। तो देखिए फ्रेंड्स, आपके जो जंतु परागण किसके द्वारा पौधों के परागण की विधि है, तो यहाँ पर आपका जो सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, चमगादड़, ठीक है, option two is the right. अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स क्या है कि हमारे देश की, ठीक है, हमारे देश की विरासत एवं संस्कृति समृद्ध है तथा कला इस संस्कृति का हिस्सा है। पश्चिम बंगाल का प्रसिद्ध पारंपरिक कला का रूप खाली स्थान है, ठीक है, पश्चिम बंगाल का प्रसिद्ध पारंपरिक कला का रूप आपको बताना है कि क्या है। तो पहला है आपका जामदानी, दूसरा है चिकनकारी, तीसरा है पटोला और चौथा है फ्रेंड्स पोचमपल्ली। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको पश्चिम बंगाल का पारंपरिक कला के बारे में बताना है। तो सबसे करेक्ट जो आपका ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स वहाँ पे जामदानी, ठीक है, वो ये जो जामदानी है ये पश्चिम बंगाल का प्रसिद्ध पारंपरिक कला है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हाथियों के बारे में बताना, ठीक है, हाथियों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। यहाँ पर आपको देखिए फ्रेंड्स हाथी के बारे में बताना है। तो पहला ऑप्शन है देखिए, सामान्यतः तीन माह आयु के हाथी के बच्चे का भार एक क्विंटल से कम होता है। ये आपका फ्रेंड्स बिल्कुल गलत है, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन है कि हाथी अत्यधिक आराम नहीं करते हुए एक दिन में केवल दो से चार घंटे सोते हैं। ये बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, जो हाथी हैं वो दो से चार घंटे तक ही केवल सोते हैं, ठीक है। और तीसरा ऑप्शन है फ्रेंड्स कि हाथियों के झुंड में मुख्यतः हथिनियाँ और बच्चे ही रहते हैं और सबसे बुजुर्ग जो हथनी होती है वही पूरे झुंड की नेता होती है, तो ये आपका भी बिल्कुल करेक्ट है। अगला ऑप्शन है फ्रेंड्स कि किसी झुंड में 20 से 25 हथिनियाँ और बच्चे होते हैं। नर हाथी 8-10 वर्ष की आयु तक होने ही, होने तक ही झुंड में रहते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपके जो पच्चीस से, सॉरी बीस से पच्चीस हथिनियाँ हैं उनके बच्चे होते हैं, तो ये आपका ऑप्शन गलत है फ्रेंड्स। जो आपका सबसे करेक्ट ऑप्शन है वो आपका बी सी है। तो देखिए बी सी आपके फोर्थ ऑप्शन में है फ्रेंड्स, तो सबसे करेक्ट ऑप्शन आपका फोर्थ हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि तीन परंपरागत जल संरक्षण की पद्धतियाँ नीचे दी हुई हैं, सही विकल्प का चयन कीजिए जहाँ आप उन्हें देख सकते हैं।
जोहाद, बावड़ी, झील, ठीक है, जोहाद, बावड़ी और झील। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स इसका जो सबसे करेक्ट ऑप्शन है वो क्या है। सबसे पहले हम लोग पहला ऑप्शन देखेंगे, नालंदा, उदयपुर, प्रयागराज, जोधपुर, उदयपुर, जयपुर, नालंदा, बीकानेर। तीसरा ऑप्शन है प्रयागराज, नैनीताल, उदयपुर, जैसलमेर। और चौथा है फ्रेंड्स कि जैस सॉरी जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर, उदयपुर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा कि जो आपके यहाँ पर बताया गया है कि परंपरागत जल संरक्षण की जो पद्धतियाँ हैं, ठीक है, सही विकल्प का चयन करना है तो आपका जो जोहाद है, बावड़ी है और झील है, तो इसका जो सबसे करेक्ट ऑप्शन है फ्रेंड्स वो आपका फोर्थ ऑप्शन है कि जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर और उदयपुर, ठीक है। ये वहीं पर आप देख सकते हैं इन तीनों को, इन चारों जगह पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि नीरजा सॉरी नीरज चोपड़ा एक चैंपियन ओलंपिक है, वे कौन सा खेल खेलते हैं, ठीक है। आपको पता होगा फ्रेंड्स कि ये आपके स्वर्ण पदक जीते थे जो आपके नीरज नीरज चोपड़ा जी हैं, ठीक है। तो आपको बताना है वो कौन सा खेल खेलते हैं। पहला है आपका जेवलिन थ्रो यानी कि भाला फेंक, और दूसरा ऑप्शन है फ्रेंड्स यहाँ पर शॉर्ट पुट थ्रो, तीसरा है आपका आर्चरी यानी कि तीरंदाजी, और चौथा है फ्रेंड ट्रिपल जंप। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ये आपका हो जाएगा फर्स्ट, ठीक है, जेवलिन थ्रो। जो नीरज चोपड़ा है ये यही खेल खेलते हैं, ठीक है, जेवलिन थ्रो यानी कि भाला फेंक। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स, क्या है हमारा। देखिए यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है कि घटपर्णी, ठीक है, यानी कि निपेंथीस, घटपर्णी चूहों, मेढकों और कीड़े मकोड़ों को फंसाकर उन्हें खा जाता है। हमारे देश में यह पौधा कहाँ पाया जाता है, ठीक है। तो आपको बताना है फ्रेंड्स कि हमारे देश में जो आपका निपेंथीस का पौधा है वो कहाँ पाया जाता है। मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश। तो देखिए फ्रेंड्स ये आपके मेघालय में पाया जाता है निपेंथीस के पौधा, ठीक है, भारत के मेघालय में। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स की रवि की रोग विषयक पैथोलॉजी, ठीक है, रिपोर्ट के अनुसार उसके हीमोग्लोबिन का स्तर 12 ग्राम प्रति डेसीलीटर है। इसका अर्थ है कि रवि, पहला ऑप्शन है रक्तहीनता से ग्रस्त है, और दूसरा है रक्तहीनता से ग्रस्त नहीं है, तीसरा है आपका सामान्य हीमोग्लोबिन स्तर है, और चौथा है फ्रेंड्स कि लाल रक्त कोशिका की गणना सामान्य है। यहाँ पर आपको फ्रेंड्स सबसे करेक्ट जो है ऑप्शन को बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा कि रक्तहीनता से ग्रस्त है, तो ये आपका बिल्कुल नहीं है फ्रेंड। यहाँ पर होगा रक्तहीनता से ग्रस्त नहीं है, तो ये बिल्कुल सही होगा, क्योंकि फ्रेंड देखिए यहाँ पर उसका जो हीमोग्लोबिन का स्तर है वो 12 ग्राम है, ठीक है। तो आप कह सकते हैं यहाँ पर कि वो रक्तहीनता से ग्रस्त नहीं है, ठीक है। और अगला ऑप्शन है फ्रेंड्स की इसका अर्थ है कि रवि का सामान्य हीमोग्लोबिन स्तर है, बिल्कुल सही है, यहाँ पर वो सामान्य हीमोग्लोबिन स्तर है उसका, ठीक है। और चौथा है फ्रेंड्स डी ऑप्शन की लाल रक्त कोशिकाओं की गणना सामान्य है, ये आपका नहीं होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर टू टू ऑप्शन ही दिए गए हैं तो आपको टू ऑप्शन में बताना है। तो देखिए सबसे जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो बी और सी है। तो देखिए फ्रेंड्स फर्स्ट ऑप्शन में बी और सी दिया है, तो देखिए आपका सबसे करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, पहला ही। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है, ठीक है। यहाँ पर आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है। पहला ऑप्शन है friends Sania Mirza table tennis, दूसरा है साइना नेहवाल बैडमिंटन, और तीसरा है आपका पीटी उषा वेट लिफ्टिंग, और चौथा है फ्रेंड्स के मलेश्वरी यानी कि कर्णम मलेश्वरी एथलेटिक्स। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे सही आपका ऑप्शन हो जाता है वो आपका सबसे सही आपका सानिया नेहवाल हो जाएगा बैडमिंटन से, ठीक है। बाकी सो जो भी है आपका ऑप्शन वो गलत है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि पृथ्वी गोल है और वह सूर्य की परिक्रमा करती है, ठीक है। पृथ्वी गोल है और वह सूर्य की परि-, परिक्रमा करती है, अतः जब भारत में मध्याह्न यानी कि दोपहर होता है तब नीचे दिए गए किस देश में मध्य रात्रि होती है। यहाँ पर आपको बताना है फ्रेंड कि जब भारत में दोपहर होता है तब देश के कौन से मतलब यानी कि कौन से हिस्से में मध्य रात्रि होती है। पहला आपका दिया है अल्जीरिया, दूसरा है अलास्का यानी कि यूएसए, ठीक है, तीसरा है आपका अर्जेंटीना और चौथा है फ्रेंड्स आपका कनाडा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स कि जब भारत में दोपहर होता है तो कहाँ पर मध्य रात्रि होती है, तो ये आपके अर्जेंटीना में होता है, ठीक है। ये देखिए यहाँ के लोग जो होते हैं वो भारत के सापेक्ष उल्टे दिखाई देते हैं, ठीक है। तो आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, थर्ड अर्जेंटीना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका कि प्राचीन इमारतों में दीवार का एक हिस्सा गोलाकार में बाहर निकला है और वे दीवारों से भी ऊंचे होते हैं, उन्हें कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बताना है कि जो प्राचीन इमारतें होती हैं वो दीवारों की एक हिस्सा गोलाकार में बाहर निकलता है, ठीक है, और वे दीवारों से भी ऊंचे होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं। पहला ऑप्शन है आपका झरोखा, दूसरा ऑप्शन है आपका ड्रोमर, और तीसरा है फ्रेंड्स चबूतरा, चौथा है आपका बुर्ज, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो सबसे करेक्ट आपका ऑप्शन हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा, बुर्ज, ठीक है। इसमें देखिए फ्रेंड्स बुर्ज में क्या होता है, एक गोलाकार जो आपका हिस्सा होता है वो बाहर की ओर निकलना मतलब निकला रहता है, ठीक है, और उसी से मतलब यानी कि और वे दीवारों से भी ये ऊंचे होते हैं, ठीक है, तो इसे क्या बोला जाता है, बुर्ज। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स क्या है।
देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है कि EVS, ठीक है, EVS पाठ्यचर्या एक विषय वस्तु आधारित उपागम का अनुगमन करती है, ठीक है। EVS पाठ्यचर्या जो है वो एक विषय वस्तु आधारित उपागम का अनुगमन करती है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है क्योंकि, यहाँ पर आपको बताना है, तो पहला ऑप्शन है फ्रेंड्स यहाँ पर कि विषय वस्तु आधारित उपागम से विषयों की एकीकृत एवं समग्र समझ का विकसित विकास होता है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर समझ दिया है तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। दूसरा ऑप्शन है कि विषय वस्तु आधारित उपागम से EVS के विषयों की विशिष्ट समझ का विकास होता है, और यहाँ पर भी समझ दिया है, लेकिन आप लोग देखिए फ्रेंड पॉइंट को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अगला पॉइंट है कि विषय केंद्रित उपागम में मोटी पाठ्य पुस्तकें होगी, ये तो आपका बिल्कुल नहीं होगा। और चौथा है फ्रेंड्स कि विषय वस्तु आधारित उपागम से एक शिक्षक सभी EVS के विषयों को सरलता से पढ़ा लेता है, ऐसा भी बिल्कुल नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स विषयों की विशिष्ट समझ के बारे में दिया है, और यहाँ पर फ्रेंड्स एकीकृत एवं समग्र समझ, तो आपका यहाँ पर जो एकीकृत एवं समग्र समझ का विकास होता है फ्रेंड्स, यही आपका सबसे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो आपका कौन सा हो जाएगा, पहला, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन से पद पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति का वर्णन करते हैं, ठीक है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो पद है कि पर्यावरण की प्रकृति का वर्णन करता है। तो पहला हो जाएगा यहाँ पर फ्रेंड्स आपका बहु अनुशासनिक, ठीक है, पहला हो गया आपका बहु अनुशासनिक। और देखिए यहाँ पर जो आपका बी है सम्मिलित, ठीक है, सी है आपका एकीकृत, चौथा है आपका एकल। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर एकल तो बिल्कुल नहीं होगा, बाकी ये तीनों हो सकता है आपका ऑप्शन, ठीक है। बहु अनुशासनिक जो आपकी पर्यावरण की अध्ययन की प्रकृति है, ठीक है, पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति का वर्णन करते हैं, बहु अनुशासनिक, सम्मिलित और एकीकृत तीनों ही, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पर आपके पहले ऑप्शन में दिया है ए बी सी, यानी कि ये तीनों दिया है, और यहाँ पर दिया है फ्रेंड्स ए सी, बी नहीं दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स ये दोनों ही ऑप्शन सही हो सकते हैं, आप दोनों में से किसी को भी टिक करेंगे आपका दोनों आंसर सही होगा, ठीक है। लेकिन आप लोग देखिए तीनों सही है तो आप लोग ज़्यादातर हम तो कहेंगे फ्रेंड्स कि ए बी सी इन तीनों, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन को करेक्ट मानिएगा, ठीक है, इन तीनों को, क्योंकि एकीकृत भी होता है पर्यावरण अध्ययन की जो प्रकृति होती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है फ्रेंड्स। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स पोर्टफोलियो, ठीक है, है पोर्टफोलियो है पहला ऑप्शन है एक विशेष अवधि में बच्चे द्वारा किए गए सर्वोत्तम कार्यों का संग्रह, ठीक है। और दूसरा है एक विशेष अवधि में सभी बच्चों द्वारा किए गए सर्वोत्तम कार्यों का संग्रह। और तीसरा है फ्रेंड्स एक विशेष अवधि में बच्चे द्वारा किए गए समस्त कार्यों का संग्रह। और चौथा है ऑप्शन कि एक विशेष अवधि में सभी बच्चों द्वारा किए गए समस्त कार्यों का संग्रह। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो आपका ऑप्शन है पहला तो सही है, ठीक है, कि एक जो विशेष अवधि है उसमें बच्चों द्वारा किए गए सर्वोत्तम कार्यों का संग्रह। और देखिए फोर्थ ऑप्शन जो आपका फ्रेंड दिया गया है कि एक विशेष अवधि में सभी बच्चों द्वारा किए गए समस्त कार्यों का संग्रह। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका ये दोनों ऑप्शन सही हो जाता है। ये आपके एनसीईआरटी जो है ये आपके दोनों ही आंसर को सही माना है, लेकिन सबसे जो मेन आपका करेक्ट आंसर होगा ये आपका फर्स्ट होगा कि एक विशेष अवधि में बच्चे द्वारा सर्वोत्तम किए गए कार्य। देखिए फ्रेंड, जो आपका पोर्टफोलियो होता है अलग अलग बच्चों का, एक एक बच्चों का, यानी कि अलग अलग पोर्टफोलियो बनाया जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर सभी बच्चों के लिए, ठीक है, सभी बच्चों द्वारा किए गए समर्थ समस्त कार्यों का भी संग्रह। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, सॉरी, यहाँ पर आपको देखिए फ्रेंड्स फोर्थ नहीं थर्ड होगा, ठीक है, फर्स्ट और थर्ड, एक विशेष अवधि में बच्चे द्वारा किए गए समस्त कार्यों का संग्रह। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, सभी बच्चों द्वारा किए गए, हमने आपको गलत बता दिया है इसीलिए सॉरी। देखिए आपका थर्ड ऑप्शन सही है। देखिए फ्रेंड, जो सभी बच्चों द्वारा किए गए समस्त कार्य है, यानी कि सभी बच्चों का मतलब सबको साथ में पोर्टफोलियो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, जो आपका पोर्टफोलियो होता है एक एक बच्चे का अलग अलग तैयार किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो आपका पहला ऑप्शन है एक विशेष अवधि में बच्चे द्वारा किए गए सर्वोत्तम कार्यों का संग्रह, ये आपका बिल्कुल सही है। और थर्ड भी आपका बिल्कुल सही है कि एक विशेष अवधि में बच्चे द्वारा किए गए समस्त कार्यों का संग्रह, ठीक है। तो आप ए लगा, वन लगाइए ऑप्शन या फिर थर्ड ऑप्शन लगाइए, दोनों ही आपका करेक्ट है, ठीक है। चलिए फ्रेंड, अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि EVS का पाठ्यक्रम संसार के बारे में बच्चे की समझ को धीरे धीरे बढ़ाता है, खाली स्थान से आरंभ करते हुए, यानी कि किससे आरंभ करते हुए, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है फ्रेंड्स परिवार से, दूसरा है स्वयं अपने आप से, तीसरा है आपका पास पड़ोस से और चौथा है आपका देश, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड, जो EVS का पाठ्यक्रम होता है, ठीक है, संसार के बारे में जो बच्चे की समझ को, ठीक है, धीरे धीरे बढ़ाता है, वो स्वयं अपने आप से आरंभ करते हुए, ठीक है। तो इसका देखिए फ्रेंड जो सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका टू हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स हमारा क्या होगा। देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि EVS पाठ्यचर्या के अनुसार बच्चों से यह अपेक्षा की जाती है कि, ठीक है, EVS पाठ्यचर्या के अनुसार जो आपके बच्चे हैं उनसे यह अपेक्षा की जाती है कि पहला ऑप्शन है कि वे दैनिक जीवन से संबंधित विभिन्न विषयों पर अपने निकटतम परिवेश के बारे में अपने अनुभवों द्वारा जानकारी प्राप्त करें। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपके जो बच्चे हैं, ठीक है, दैनिक जीवन से संबंधित की बात की जा रही है कि विभिन्न विषयों पर निकटतम परिवेश के बारे में अपने अनुभव की जानकारी, तो यहाँ पर देखिए ये आपका ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाता है, ठीक है।
टू ऑप्शन है फ्रेंड्स, यानी कि बी, कि वे निकटतम परिवेश के लिए प्राकृतिक या फिर नैसर्गिक जिज्ञासा एवं सृजनात्मकता को पोषित करे। ये भी आपका फ्रेंड्स बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पर निकटतम परिवेश के बारे में बात किया गया है, ठीक है। सी ऑप्शन है वे निकटतम पर्यावरण में, यहाँ पर भी देखिए फ्रेंड निकटतम पर्यावरण की बात की गई है कि निकटतम पर्यावरण में प्रकृति, भौतिक और मानव संसाधनों के प्रति संवेदनशीलता को विकास करे, यानी कि संवेदनशीलता का विकास करे। तो ये भी आपका फ्रेंड्स बिल्कुल सही ऑप्शन है। और फोर्थ है कि वे पर्यावरण संरक्षण के लिए रैलियों और प्रदर्शनों का आयोजन करें, ये बिल्कुल नहीं, ठीक है फ्रेंड्स। जो आपके रैली और प्रदर्शन होते हैं ये आपके साइंस में होते हैं, न कि आपके EVS में, ओके। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपका ए, बी और सी बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए A B C third option में है, तो आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, थर्ड, ठीक है। चलिए अब हम लोग अपने पहले, सॉरी अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं और देखते हैं कि क्या है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से पर्यावरण अध्ययन अधिगमकर्ता के लिए कौन से अनुभव महत्वपूर्ण है, ठीक है। पर्यावरण अध्ययन अधिगमकर्ता के लिए कौन से अनुभव महत्वपूर्ण है। पहला है फ्रेंड्स यहाँ पर आपका कि प्रासंगिक अनुभव, ठीक है। दूसरा है आपका आविष्कारक अनुभव, तीसरा है आपका वास्तविक जीवन अनुभव और चौथा है फ्रेंड्स यहाँ पर डी ऑप्शन के अनुरूपक अनुभव। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये सीरियल वाइज दिया गया है करने के लिए। तो देखिए सबसे पहले तो आपका वास्तविक हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, सबसे पहले आपका वास्तविक अनुभव होगा। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स अनुरूपक अनुभव होगा, ठीक है, अनुरूपक। उसके बाद लास्ट में जो होगा वो आपका क्या हो जाएगा, प्रासंगिक अनुभव। ये आपका आविष्कारक अनुभव यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए सबसे जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा क्या हो जाएगा, सी, डी और ए। तो देखिए फ्रेंड्स आपका सही ऑप्शन किसमें है, थर्ड में, सी, डी और ए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि EVS के संबंध में, ठीक है, EVS के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, ठीक है। यहाँ पर आपको बताना है फ्रेंड्स कि EVS के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन है फ्रेंड्स, पहला कि EVS को ग्रेड थर्ड से फिफ्थ यानी कि फाइव तक पढ़ाया जाता है, और दूसरा है आपका ग्रेड वन और टू में EVS के कौशल गणित और भाषा के पाठ्यक्रम में अंतर्निहित है। सी है फ्रेंड्स कि EVS का EVS का NCERT पाठ्यचर्या विषयों को उनके संभावित कनेक्शन के साथ विषयों और उप विषयों में वर्गीकृत करता है। और चौथा है फ्रेंड्स कि EVS पाठ्यचर्या विद्यार्थियों को पर्यावरण की समग्र रूप से सराहना करने और विषयों को विज्ञान और सामाजिक विज्ञान में विभाजित करने में सक्षम बनाता है, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए जो आपका यहाँ पर पूछा गया है फ्रेंड्स कि EVS के संबंध में जो सबसे सत्य कथन है, तो देखिए फ्रेंड्स सबसे जो सत्य कथन है EVS के संदर्भ में, ठीक है, यानी कि संबंध में, तो यहाँ पर आपका देखिए फ्रेंड्स थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, कि EVS का NCERT पाठ्यचर्या विषयों को उनके संभावित कनेक्शन के साथ विषयों और उप विषयों में वर्गीकृत करता है, ठीक है, यहाँ पर सबसे करेक्ट ऑप्शन आपका फ्रेंड्स थर्ड हो जाएगा। चलिए सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन में बताना है क्वेश्चन, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए सबसे जो सही ऑप्शन हो जाएगा, देखिए सी तो मैंने बताया है सही है, लेकिन यहाँ पर देखिए बी भी आपका बिल्कुल सही था कि ग्रेड ए वन और टू EVS के कौशल को गणित और भाषा के पाठ्यक्रम में अंतर्निहित किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए आपका यहाँ पर बी और सी बिल्कुल सही है, और देखिए पहला भी आपका बिल्कुल सही था, यहाँ पर क्या दिया था कि EVS को ग्रेड थर्ड से लेके फाइव तक पढ़ाया जाता है, बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। तो आपका वन बी एस यानी कि ए बी और सी ये तीनों ही फ्रेंड्स देखिए बिल्कुल सही है। तो देखिए ऑप्शन में ए बी सी कहाँ पर दिया है, तो ए बी सी देखिए थर्ड ऑप्शन में दिया है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आपका सबसे करेक्ट ऑप्शन यही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन क्या है आपका, देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन है कि पर्यावरण के मुद्दों को, ठीक है, पर्यावरण के मुद्दों को समझने के लिए EVS पढ़ाने वाले शिक्षकों को विद्यार्थियों में कौन सा परिप्रेक्ष्य विकसित करने की आवश्यकता है, ठीक है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बताना है कि जो पर्यावरण के मुद्दे हैं, ठीक है, उनको समझाने के लिए EVS में पढ़ाने वाले शिक्षकों को विद्यार्थियों में कौन सा परिप्रेक्ष्य विकसित करने की आवश्यकता है। पहला है फ्रेंड्स आपका बहुविषयक परिप्रेक्ष्य, ठीक है, दूसरा है आपका अनुशासनात्मक परिप्रेक्ष्य, तीसरा है आपका वैश्विक परिप्रेक्ष्य और चौथा है फ्रेंड्स पर्यावरण का संरक्षण और सुरक्षा। तो देखिए फ्रेंड्स जो आपको पर्यावरण के मुद्दों के बारे में समझाने के लिए जो शिक्षक हैं उनको विद्यार्थियों में कौन से परिप्रेक्ष्य विकसित करने चाहिए, तो इसका जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका बहुविषयक परिप्रेक्ष्य होगा, ठीक है, बहुविषयक परिप्रेक्ष्य। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, फर्स्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए हमारा यहाँ पर अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सी पर्यावरण अध्ययन में अवलोकन गतिविधियाँ की यानी कि गतिविधियों की उपयुक्त व्याख्या है, ठीक है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बताना है कि जो अवलोकन गतिविधियाँ हैं उनकी जो उपयुक्त व्याख्या है वो कौन सी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स क्या होगा राइट ऑप्शन आपका, पहला ऑप्शन है बच्चों को समानताएँ देखने में सक्षम बनाना जिससे बच्चों के सीखने का विस्तार हो। ये तो आपका नहीं होगा फ्रेंड्स कि बच्चों में समानताएँ देखने में सक्षम बनाना, ठीक है, इसमें बच्चों के सीखने का विस्तार हो, तो ये आपका नहीं होगा। और बी ऑप्शन चलिए देखते हैं फ्रेंड्स कि बच्चों को अंतर देखने में सक्षम बनाना जिससे बच्चों को सीखने का विस्तार हो, ये भी आपका फ्रेंड्स नहीं होगा। सी ऑप्शन है कि बच्चों को सूचनाएँ प्राप्त करने में सक्षम बनाना जिससे बच्चों को सीखने में विस्तार, ये आपका देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल सही कथन है कि बच्चों में पहले सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए सक्षम बनाइए, ठीक है, जिससे बच्चे का सीखने का जो विस्तार है वो अच्छा हो सके, ठीक है।
और डी ऑप्शन है फ्रेंड्स कि बच्चों की स्वाभाविक जिज्ञासा का पोषण करना जिससे बच्चों के सीखने का विस्तार हो, ये भी आपका देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए friends B sorry D C और डी, ठीक है, सी और डी देखिए थर्ड ऑप्शन में है, आपका सबसे करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, थर्ड, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए हमारा देखिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन से कथन सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की प्रकृति को स्पष्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको बताना है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की प्रकृति को स्पष्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो आपका सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा, पहले तो हम लोग ऑप्शन को देखते हैं, ठीक है। पहला है आपका फ्रेंड्स ऑप्शन कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन बच्चों की संपूर्ण प्रगति के लिए उन्हें ग्रेड दिया जाता है, बिल्कुल गलत फ्रेंड। इसमें देखिए सतत एवं जो व्यापक मूल्यांकन है उसमें बच्चों को ग्रेड नहीं दिया जाता है, ठीक है। और बी ऑप्शन है कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन बच्चों की संपूर्ण प्रगति के लिए उन्हें अंक दिया जाना है, यहाँ पर अंक से भी संबंधित नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। और सी ऑप्शन है कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन समय समय पर बच्चों को सॉरी बच्चों के सीखने के स्तरों में आने वाले परिवर्तन की जानकारी देना है, ये तो बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। और चौथा ऑप्शन है कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन बच्चों को यह बताना कि वे अपनी अधिगम प्रक्रिया को कैसे आगे बढ़ाएँ, ये भी देखिए फ्रेंड्स जो सतत आपका और व्यापक मूल्यांकन है उसके अंतर्गत ये भी आता है। तो देखिए फ्रेंड्स इसमें भी आपका सी और डी ही सही है, तो देखिए थर्ड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है कि अपने विद्यार्थियों में, ठीक है, अपने विद्यार्थियों में पर्यावरण संरक्षण के प्रति निम्नलिखित में से किसका विकास करना एक पर्यावरण अध्ययन शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, ठीक है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बताना है कि अपने विद्यार्थियों में पर्यावरण संरक्षण के प्रति निम्नलिखित में से किसका विकास करना एक पर्यावरण अध्ययन शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो पहला ऑप्शन है फ्रेंड्स आपका ज्ञान, दूसरा है अभिवृत्ति, तीसरा है आपका कौशल, चौथा है आपका समझ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो सबसे सही आपका करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका हो जाएगा अभिवृत्ति, ठीक है। देखिए जो विद्यार्थियों में पर्यावरण संरक्षण के लिए निम्नलिखित में से किसका, यानी कि अभिवृत्ति का विकास करना एक पर्यावरण अध्ययन शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हमारा अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि तासी को, ठीक है, तासी को पर्यावरण अध्ययन की पुस्तक में दिए गए शब्द ग्लूकोज एसिड व एसिडिटी बच्चों को समझाने में कठिनाई हो रही थी, तासी को क्या करना चाहिए, ठीक है। तासी देखिए एक टीचर हैं जिन्हें पर्यावरण अध्ययन की पुस्तक में दिया गया जो है आपका ग्लूकोज और एसिड व एसिडिटी, ठीक है, तो उसके बारे में बच्चों को समझाने में कठिनाई हो रही थी, तो तासी को क्या करना चाहिए यहाँ पर आपको बताना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपका पहला ऑप्शन है कि ग्लूकोज और एसिड के पैकेट को लाकर बच्चों को दिखाएं। दूसरा ऑप्शन है विद्यार्थियों से शब्दकोश में से इन शब्दों के हिंदी अर्थ पढ़ने को कहें। तीसरा है कि बच्चों के स्थानीय भाषा तथा अनुभवों पर चर्चा कर समझाने का प्रयास करें। तीसरा है आपका कि कक्षा में स्थानीय डॉक्टर को विशेषज्ञ वार्ता के लिए आमंत्रित करें। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें जो आपका सबसे सही ऑप्शन हो जाएगा वो आपका थर्ड होगा कि बच्चों के स्थानीय भाषा, यानी कि जो उनका क्षेत्रीय भाषा है, जो उनकी मातृभाषा है, ठीक है, उनके अनुभवों पर चर्चा करें और उनको समझाने का प्रयास करें, ठीक है, यही आपका सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा। ओके फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है कि पर्यावरण अध्ययन अधिगम के निम्नलिखित स्वरूपों में से किन स्वरूपों के बारे में है, ठीक है। यहाँ पर आपको फ्रेंड्स बताना है कि जो आपके पर्यावरण है, ठीक है, अध्ययन अधिगम के, पर्यावरण अध्ययन अधिगम के निम्नलिखित स्वरूपों में से किन स्वरूपों के बारे में है। तो पहला है आपका तथ्यात्मक, दूसरा पॉइंट है आपका कथन कि अनुभवात्मक और तीसरा है आपका प्रयोगात्मक। तो देखिए फ्रेंड्स, जो आपके पर्यावरण अध्ययन है, ठीक है, उनमें आपका कौन कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आपका तथ्यात्मक तो बिल्कुल नहीं होगा, यहाँ पर आपका अनुभव हो जाएगा और प्रयोगात्मक, यानी कि बच्चा जब भ्रमण पे जाता है, ठीक है, तो उसको जो अनुभव मिलती है, उसका जो पर्यावरण अध्ययन है, ठीक है, उसमें अनुभवात्मक वो अधिगम के लिए वो जो उसके स्वरूप हैं इसके बारे में वो अध्ययन करता है और उसको प्रयोग करके, ठीक है, करके सीखता है, यानी कि वो जा करके देखता है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर आपका बी और सी करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो देखिए थर्ड ऑप्शन में बी और सी दिया है, इसलिए आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, थर्ड। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम को निम्नलिखित में से किस पर जोर देना चाहिए, ठीक है, पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम को निम्नलिखित में से किस पर जोर देना चाहिए। तो पहला है आपका विषय वस्तु, दूसरा है प्रक्रिया, तीसरा है तथ्य और चौथा है फ्रेंड्स आपका प्रयोग, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, तथ्य तो हमने पहले ही मना किया था कि नहीं होगा, अनुप्रयोग तो देखिए पिछले वाले ऑप्शन में होगा था, तो इसमें भी आपका अनुप्रयोग होगा, और विषय वस्तु तथ्य ये दोनों ही आपके फ्रेंड्स नहीं होंगे, आपका जो प्रक्रिया है ये होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स बी और डी सही ऑप्शन है, तो देखिए बी और डी आपके फोर्थ ऑप्शन में, तो आपका राइट ऑप्शन फोर्थ हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा कि बसवा, ठीक है, बसवा किसानों के जीवन पर एक कठपुतली कार्यक्रम का मंचन करती है, इससे विद्यार्थियों में निम्नलिखित में से कौन से प्रक्रिया कौशल का विकास होगा। देखिए जो आपके बसवा हैं, ठीक है, वो किसानों के जीवन पर एक कठपुतली कार्यक्रम का मंचन करती है, इससे विद्यार्थियों में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया कौशल का विकास होगा। पहला है फ्रेंड्स ऑप्शन याद रखने का कौशल, हमने आपको पहले ही बताया है फ्रेंड्स, याद रखना तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। पहचानने का कौशल, अवधारणात्मक कौशल और अवलोकन कौशल। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो आपका यहाँ पर क्या पूछा गया है कि कठपुतली कार्यक्रम का मंचन करती है, ठीक है। तो इसमें जो विद्यार्थी का प्रक्रिया कौशल है यहाँ पर वो अवलोकन कौशल हो रहा है, ठीक है। वहाँ पर वो देख रही है, अवलोकन कर रही है कि किसानों के जीवन पर जो कठपुतली के कार्यक्रम मंचन हो रहे हैं वो कैसे हो रहा है, ठीक है। तो जो विद्यार्थी है वो उसका अवलोकन कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर उनका अवलोकन कौशल का विकास हो रहा है।
ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखिए आज के लिए EVS की क्लास में हमने थर्टी क्वेश्चन को कंप्लीट किया है फ्रेंड्स। तो जो लोग अभी तक हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग कर दीजिए। हमारा चैनल है at the rate learn with Alpana. Okay friends, चलिए मिलते हैं अपने सीडीपी के क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।